एशिया कब 2023 के लिए भारतिये क्रिकेट टीम पाकिस्तान नहीं जाएगी नहीं नहीं इसे इस तरह से मत लीजे कि भारतिये टीम एशिया के स्टूनमेन का हिस्सा नहीं होगी बलकि एशिन क्रिकेट काउंसल यानी ACC के प्रेसिडेंट जैशा ने ये इशारा किया है कि 2023 में होने वाले Asia Cup पाकिस्तान की जगह किसी neutral venue पर खेला जा सकता है ये खबर मुंबई में हुई BCCI की सालाना जनरल मीटिंग के बाद सामने आई है हाला कि इस पूरे मामले पर अभी ACC में चर्शा होनी बाकी है जहां पर अगले Asia Cup को लेकर अंतम फैसला लिया जाएगा BCCI सेकरेटरी जैशा ने BCCI की मीटिंग के बाद पत्रकारों से बात करते हुए कहा Asia Cup 2013 एक neutral venue पर खेला जाएगा मैं ये बात बतौर ACC President कह रहा हूँ हम पाकिस्तान नहीं जा सकते और वो भारत नहीं आ सकते पहले भी ऐसा हो चुका है Asia Cup को neutral venue पर खेला गया है जैशा जिस वक्त ये बयान दे रहे थे उस वक्त उनके साथ BCCI President Roger Bini कोशा ध्यक्ष आशी शेलार और बोट के Vice President राजीव शुकला मौजूर थे 2023 से 2025 तक के Future 2 प्रोग्राम में पाकिस्तान को दो मेजर टूनमेंट्स होस्ट करने के राइट्स मिले हैं जिन में 2023 Asia Cup और 2025 Champions Trophy शामिल है वहीं भारत की बात करें तो भारत को 2023 में पचास ओवर के Cricket Vishu Cup का आयोजन करना है ऐसे में जैशा के इस बयान के क्या माईने रहेंगे ये देखना होगा भारत और पाकिस्तान के बीच राजनीतिक रिष्टे सही नहीं होने की वज़े से दोनों टीम्स एक दूसरे देश में सीरीज नहीं खेलती भारतियों क्रिकेट टीम साल 2008 में आखरी बार पाकिस्तान के दौरे पर गई थी वहीं पाकिस्तान 2016 में T20 World Cup के दौरान भारत आई थी दोनों देशों के बीच साल 2012-13 में आखरी बार दूई पक्षिय सीरीज खेली गई थी जिसमें पाकिस्तान की टीम भारत आई थी दोनों टीम्स के बीच हुए मुकाबलों की बात करें तो हाल ही में UAE में खेले गए एशिया कप 2022 में इंडिया और पाकिस्तान भेडे थे जबकि 23 अक्टूबर 2022 को मेलबन में T20 World Cup में दोनों टीम्स फिर से आमने सामने होंगी BCCI ने पिछले हफते ही स्टेट असोसियेशन्स को AGM एजेंडा का नोट भेजा था जिसमें उन्होंने 2023 में पाकिस्तान में होने वाले Asia Cup को मेजर मल्तिनाशनल इवेंट बताया था लेकिन अब सेक्रेटरी जैशा के इस बयान से ये सपश्च हो गया है कि दोनों देश Asia Cup में पाकिस्तान में शायद नहीं खेल पाएंगे BCCI की तरफ से आए इस बयान पर अभी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की प्रतीक्रिया का इंतजार है फिलाल इस खबर में इतना ही आपके लिए खबर लिगी थी हमारे साथ ही विपिन ने मैंने हारे का याद अप देखते रहे है ललन टॉप स्पोर्स शुक्रिया